नमस्कार दोस्तों, Neerja's kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम JAR CAKE और TUB CAKE बनाएंगे, जो कि फ्लेवर होगा चॉकलेट का स्पॉन्ज होगा और COFFEE CARAMEL का इसमें हम फ्लेवर देंगे। तो चलिए देख लेते हैं हमें क्या करना है इसके लिए। सबसे पहले हम ये Caramel sauce बनाएंगे। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो आप बताइए, मैं रेसिपी ज़रूर बनाऊंगी इसकी। और ये हमने COFFEE, एक चम्मच COFFEE को थोड़े से पानी में मिक्स करके रख लिया है। और ये स्पॉन्ज के हमने तीन पीस कट करके रखे हैं। थोड़े से हमने ये Butter scotch crunch लिए हैं और ये Whipped cream को विप्ड करके रखा हुआ है। तो सबसे पहले Caramel sauce और थोड़ी सी COFFEE को हम Whipped cream में मिक्स कर लेंगे ताकि इन सब का फ्लेवर क्रीम में भी आ जाए। तो हमारी Whipped cream तैयार हो गई। अब जो बाकी बची हुई Caramel sauce है उसको हम एक पाइपिंग बैग में भर लेंगे। और जो हमने Whipped cream तैयार करी है COFFEE और Caramel फ्लेवर की, उसको भी एक पाइपिंग बैग में भर के तैयार कर लेंगे। तो हमारी तैयारी सारी हो गई है। और हमने जो स्पॉन्ज कट करे हैं वो भी हमने अपने जो हमने जार लिया है उसी के साइज़ के वो स्पॉन्ज को हमने कट करा हुआ है। अब इसको हम धीरे से जो स्पॉन्ज का पीस है उसको धीरे से टेढ़ा करके जार के अंदर डाल देंगे। अगर आपको इस तरह से पीस नहीं करना है तो आप इसका चूरा भी कर सकते हैं। स्पॉन्ज का चूरा बना लीजिए और फिर उस चूरे को अंदर डाल दीजिए। और जो हमने COFFEE को घोल के रखा था थोड़े से गुनगुने पानी में, उससे हम इस स्पॉन्ज को सोक कर लेंगे तो हमारे स्पॉन्ज में COFFEE का फ्लेवर आ जाएगा और स्पॉन्ज भी मॉइस्ट हो जाएगा। अब हमने जो क्रीम तैयार करी है उसको हम पाइपिंग बैग से जार के अंदर धीरे से लगा देंगे। एक लेयर लगाने के बाद में यदि आपको कम लगती है तो आप पतली सी एक लेयर और उस पर लगा दें। ये बहुत ही टेस्टी लगता है केक और Caramel COFFEE का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हमने क्रीम लगा दी है। अब हम अपनी Caramel को इसके ऊपर लगाएंगे। जो हमने Caramel बनाया है इसको हम पाइपिंग बैग से क्रीम के ऊपर एक लेयर इसकी भी बना देंगे और किनारे साइड पे ध्यान दें, ज़्यादा लगाएं ताकि आपको बाहर से उसकी लेयर दिखना चाहिए। तो जो जो लेयर आप लगा रहे हैं सबसे पहले उनको किनारे से लगाना है, उसके बाद में हमको बीच में आना है ताकि जार के बाहर से ये स्पष्ट दिखे कि लेयर किस किस चीज़ की हम डाल रहे हैं।
ये देखिए, नीचे स्पॉन्ज दिख रहा है, बीच में क्रीम दिख रही है, फिर हमारी कैरमल दिख रहा है। उसके बाद ये Butter scotch के हमने चंक्स इसमें डाल दिए हैं। अब ये स्पॉन्ज अंदर नहीं जा रहा था इसके, तो मैंने इसको हल्का सा तोड़ लिया है और तोड़ के फिर इसको एडजस्ट कर दिया, बराबर डाल दिया है इस तरह से। और फिर हम इसको COFFEE के पानी से मॉइस्ट कर लेंगे, जो हमने स्पॉन्ज डाला है उसको सोक कर लेंगे। COFFEE लवर के लिए ये बहुत ही अच्छा केक है और उनको ये बहुत ही अच्छे से पसंद भी आएगा। तो इस तरह से हम इसको हल्का सा मॉइस्ट करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, हल्का सा हमको सोक करना है केक को। अब फिर से हम इसके ऊपर क्रीम लगा देंगे। हमेशा साइड से लगाइए और बराबर एक सा प्रेशर आप डालेंगे तो क्रीम एक सी लगेगी। कहीं कम कहीं ज़्यादा यदि हो रही है क्रीम तो इसका मतलब है कि आपने पाइपिंग बैग में प्रॉपर प्रेशर नहीं दिया है। अब क्रीम लग गई है और हमारा जार भी पूरा पैक हो गया है। तो इसके ऊपर हम हल्का सा Caramel sauce फिर से लगा देंगे। उसी तरह से करेंगे, साइड में पहले ज़्यादा लगाएँगे और बीच में हम थोड़ी बाद में लगाएँगे। सबसे पहले हम साइड्स भरेंगे, उसके बाद बीच में आएँगे हम। थोड़ी सी गैप है इसमें, तो अभी मतलब ढक्कन लगाने के बाद भी काफ़ी गैप रहेगा। तो हम क्या करेंगे, हल्का सा क्रीम और लगा देंगे इसके ऊपर और थोड़ा सा स्पॉन्ज के चूरा करके उसको डाल देंगे इस तरह से। थोड़ा सा COFFEE का फ्लेवर भी दे देंगे। लीजिए, तैयार है हमारा coffee caramel JAR CAKE. थोड़ा सा ऊपर डेकोरेट करने के लिए हमने इसमें डाल दी है Caramel sauce. और बस अब हमारा तैयार है jar cake, caramel coffee flavour वाला JAR CAKE. चॉकलेट फ्लेवर है, तो इस तरह से ढक्कन लगा के आप किसी को भी दे सकते हैं। अब हम इसी तरह से इस टब में भी केक को बनाएँगे। तो मैंने क्या करा है, केक के चूरा कर लिया है और बस उसी तरह से हमको सारी चीज़ें मिक्स करते जाना है कि पहले हमने केक के क्रम्स डाले, फिर COFFEE के पानी से उसको सोक कर लेना है, फिर हमको क्रीम लगाना है। उसी तरह से साइड में पहले, फिर बीच में आते हुए क्रीम को कंप्लीट कर देना है। और उसके बाद में हमको फिर से जो हमने कैरमल की सॉस बनाई थी उसी तरह से कैरमल की सॉस को भी हमें लगाना है। इस तरह से Caramel sauce को भी लगा देना है।
जैसा हमने JAR CAKE में बनाया था, सेम वही प्रोसीजर हमको इसमें भी करना है। बस इसमें मैंने थोड़ा सा Chocochips भी मिला दिए हैं। तो अगर आप Chocochips भी मिलाना चाहते हैं तो इस तरह से Chocochips भी मिला सकते हैं। इस TUB CAKE को आप, यदि आपके केक कटिंग करते समय जो चूरा बचता है उनसे भी आप इसको बना सकते हैं। अगर आपका केक है, फ्लेवर वाला केक है, चॉकलेट फ्लेवर है या किसी भी टाइप का केक है, वनीला है, तो उससे आप इस तरह से ऊपर से फ्लेवर देके इस तरह से यूज़ भी कर सकते हैं और आपकी जो कटिंग निकलती है उसका भी एक यूज़ हो जाएगा। बस इसी तरह से हमको कंप्लीट करना है और हमारा ये TUB CAKE भी बनके तैयार हो गया है। सारी Caramel sauce हमने डाल दी, थोड़े से Butter scotch के चंक्स डाल दो और थोड़े Chocochips डाल दो। लीजिए, तैयार है हमारा coffee caramel chocolate tub cake। तो ये बहुत ही इजी और बहुत ही आसान रहता है। इसमें आप केक बनाइए और दीजिए, कम से कम तीन से चार लोग इसको आराम से खा सकते हैं। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा है। चलिए मिलते हैं अगले बार, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए देखते रहिए Neerja's kitchen. Thank you.